SL vs NED final ODI WCQ match, Sri Lanka versus Netherland final WCQ ODI match जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज ये वाला मैच इस वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग 2023 का लास्ट एंड फाइनल मैच है जो कि खेला जाएगा श्रीलंका वर्सेस नीदरलैंड के बीच। और आप लोगों को गाइज पता ही है कि ये दोनों टीमें ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है, बट ये वाला मैच रहेगा गाइज टेबल में फर्स्ट और सेकंड रैंक पे कौन रहेगा। अब गाइज इस बड़े मैच में क्या प्लेइंग 11 श्रीलंका की रहेगी, क्या हसरंगा आज के मैच में खेलेंगे, क्या नीदरलैंड आज के मैच में कोई चेंज करेगा या फिर सेम टीम के साथ उतरेगा। तो अपन इस वीडियो में भाई बात करेंगे श्रीलंका की क्या प्लेइंग 11 रहने वाली है, नीदरलैंड की क्या प्लेइंग 11 रहने वाली है, कौन से वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। और एक गाइस सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि इस वाले वेन्यू पर ऑलरेडी बहुत सारे मैचेस हो चुके हैं, तो क्या पिच में कोई चेंज हुआ है या फिर वही पिच रहने वाली है जैसे कि लास्ट मैचेस में रही थी। साथ में अपन देखेंगे कि भाई ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से वो कौन से तीन प्लेयर ऐसे हैं जिनका सेलेक्टेड परसेंटेज बहुत कम है बट वो आज के मैच में काफी इंपॉर्टेंट होंगे, तो उनके बारे में अपन बात करेंगे। साथ में अपन देखेंगे भाई आज के मैच की क्या फाइनल टीम रहेगी और कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट रहने वाला है। तो गाइज अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो ना तो भाई ग्रैंड लीग में हमेशा की तरह अच्छी रैंक आएगी आएगी और स्मॉल लीग तो बहुत इजीली विन हो जाएगी अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो, क्योंकि गाइज मेरे वीडियो में सारी इंफॉर्मेशन होती है जो इस मैच से रिलेटेड आपको चाहिए। बट गाइज आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए। साथ में इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचते रहे। और इस वीडियो को गाइज लाइक कर देना, आपका एक एक लाइक भाई को दिल से मोटिवेट करेगा, इसलिए लाइक आपको जरूर से करना है। तो SL vs NED final ICC ODI WCQ 2023 match ये खेला जाएगा गाइज हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे में। और यहाँ के गाइज अगर पिच रिपोर्ट की बात करें ना तो गाइज काफी मैचेस इस वाले ग्राउंड पर ऑलरेडी हो चुके हैं, तो अगर आप उन मैचेस का स्टडी करोगे तो पिच बैटिंग सपोर्टिव तो है, रन तो काफी बनेंगे, बट गाइज इस वाले ग्राउंड पर एक चीज देखी गई है कि यहाँ पे फास्ट बॉलर्स को मदद थोड़ी ज्यादा रहती है कंपेयर टू स्पिनर्स के। बट गाइज एक चीज दिमाग में लेके चलना कि अगर फास्ट बॉलर्स को मदद रहती है, बट अगर आज के मैच में अगर हसरंगा खेलते हैं और तीक्षाना तो जिस तरीके की फॉर्म में उनको आप ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि वो शानदार प्लेयर है। और श्रीलंका गाइज वैसे भी इस मैच में स्ट्रांग रहेगा ही रहेगा, तो अपने को जो टीम बनानी है ना उसी को फेवर में रख के बनानी है। बट नीदरलैंड के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से प्लेयर आज के मैच में रखने हैं वो मैं अभी आपको बताऊंगा और कुछ प्लेयर बताऊंगा जिनमें से आपको कप्तान वाइस कप्तान सेलेक्ट करना है।
यहाँ पे गाइज मैं आपको आगे की चीज बताऊं उससे पहले गाइज मेरा ये टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support ऑफिशियल, जहां पे दो लाख से ज्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं। अगर आपने ज्वाइन कर रखा है तो आपको भी विनिंग टीम मिल रही होगी और आप अच्छी विनिंग कर रहे होंगे। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो गाइज इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है Telegram channel Sure Expert Support official का। भाई आपको कुछ नहीं करना, जाना है डिस्क्रिप्शन और comment पे क्लिक करना है लिंक पे और आप टेलीग्राम पे आ सकते हो, वहां पे आपको हर मैच का अपडेट मिलेगा। तो गाइस जरूर से ज्वाइन कर लेना, इस वाले मैच का भी जो फाइनल अपडेट आएगा वो वहीं आएगा। तो टेलीग्राम पे आप जरूर ज्वाइन हो जाना, Sure Expert Support ऑफिशियल। अब गाइस हरारे स्पोर्ट्स क्लब के अगर मैं स्कोर की बात करूं तो लास्ट दस मैच जो ओडीआईज के हुए हैं ना, उसमें देखा गया है कि बैटिंग फर्स्ट ने चार, सेकंड ने छह और एवरेज स्कोर की बात करूं तो दो सौ तैंतालीस का है। बट गाइज ये वाली चीज भी मुझे इंटरेस्टिंग इसलिए नहीं लग रही क्योंकि श्रीलंका चाहे गाइज पहले बैट करे या सेकंड बैट करे, रहेगा तो वही स्ट्रॉन्ग। तो अगर श्रीलंका पहले बैट करता है तो एक बड़ा स्कोर बन सकता है, बट अगर अगर नीदरलैंड पहले बैट करता है तो हो सकता है उतना बड़ा स्कोर ना बने। और SL vs NED के बीच गाइज अभी तक केवल एक मैच खेला गया है जिसको भी श्रीलंका ने ही वॉन किया है। अब गाइज मैं आपको वीडियो में बता रहा था स्टार्टिंग में कि गाइज इस वाले ग्राउंड पर अगर आप लास्ट पांच मैचों को देखोगे तो मैं कह रहा था कि फास्ट बॉलर्स को मदद रहती है। तो आप खुद देखिए गाइज इस वाले ग्राउंड पर जो लास्ट पांच मैच हुआ है ना, उसमें टोटल विकेट्स गिरे 65, जिसमें पेसर्स ने 45 विकेट लिए, स्पिनर्स ने केवल 20 ही विकेट लिया। तो कहीं ना कहीं गाइज इस वाले ग्राउंड पर फास्ट बॉलर्स का रोल इंपॉर्टेंट होता ही होता है, इस चीज को आपको दिमाग में लेके चलना है। अब गाइज देखिए इस वाले ग्राउंड पर जो लास्ट तीन मैच खेले गए ना ओडीआईज के, उसमें किस तरीके का स्कोर बना है ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए जानना जरूरी है। अगर सात जुलाई की बात करूं भाई, वेस्ट इंडीज और श्रीलंका के बीच मैच हुआ था, वेस्ट इंडीज दो सौ तैंतालीस पे ऑल आउट हो गया, श्रीलंका ने दो सौ चौवालीस बना दी। अब श्रीलंका तो कहीं जहां जहां जा रहा है ना, पूरे वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग में कोई मैच हारा ही नहीं, तो इसके लिए कोई मैटर नहीं करता पहला बैट सेकंड बैट। इसके अलावा तीन जुलाई को मैच हुआ नीदरलैंड ओमान के बीच, नीदरलैंड ने तीन सौ बासठ बनाए, ओमान दो सौ छियालीस ही बना पाया। और इसके अलावा पांच जुलाई को मैच हुआ ओमान वेस्ट इंडीज, ओमान दो सौ इक्कीस बनाए, वेस्ट इंडीज ने दो सौ बाईस बना दिए। तो जब वेस्ट इंडीज और नीदरलैंड ओमान के अगेंस्ट में खेले तो इजीली विन कर गए। बट श्रीलंका और नीदरलैंड का जो आज का मैच है वो इतना इजी एक टास्क नहीं रहेगा नीदरलैंड के लिए। तो आज के मैच के लिए आपको कैसे और किस कौन से प्लेयर्स को सिलेक्ट करके टीम बनानी है वो सब अभी आपको आपको इस वीडियो में पता लगने वाला है। और गाइज ये Sportasy एप्लीकेशन है, बहुत सारे लोग मेरे बोलने पर यहाँ पे खेलने लग गए और बहुत सारे भाइयों की अच्छी विनिंग भी हो रही है। मैंने उन लोगों से पूछा था कि भाई आपको मैंने बोला था Sportasy ऐप पे खेलो तो आपको क्या फायदा हुआ, तो वो बोल रहे कि भाई जब से हमने यहाँ पे खेलना स्टार्ट किया है ना, हमारी नॉर्मल टीम भी यहाँ पे अच्छी विनिंग कर रही है, क्योंकि गाइज है ना कॉम्पिटिशन यहाँ है ही नहीं। और दूसरी चीज ये जो प्लेटफॉर्म फीस चार्ज करते हैं वो भी बहुत कम है, और सबसे अच्छी बात है इंस्टेंट विड्रॉल मिल रहा है।
तो इसलिए गाइज Sportasy ऐप पे अगर आपने अभी तक खेलना स्टार्ट नहीं किया और अगर आपका लॉस हो रहा है, आप विनिंग करना चाहते हो, तो सबसे बेस्ट ऐप है। इसी वीडियो की गई डिस्क्रिप्शन में आपको Sportasy ऐप का लिंक दिखेगा, जाके ऐप को डाउनलोड करना है, मैच ओपन करना है और यहाँ पे खेलना स्टार्ट कर देना है। क्योंकि गाइस पर्सनली मैं यहीं खेलने लगा हूँ और आपको मेरी विनिंग दिखती होगी। जो भी भाई मेरे साथ टेलीग्राम पे ज्वाइन है, मैं अच्छे विनिंग कर रहा हूँ। और आज के मैच में गाइस आप लोगों के लिए दो फ्री गिव अवे, एक गिव अवे Sportasy ऐप पर है और एक गिव अवे और मिलेगा, जब आप वीडियो पूरा देखोगे आपको पता लगेगा, इसलिए पूरा वीडियो देखना है। और गाइज इस वीडियो पे लाइक का टारगेट है तीन हजार लाइक्स का, इससे कम गाइज देखे मत जाना, बट अगर नहीं अच्छा लगे तो मत करना, बट वीडियो गाइज पूरा आपको देखना है। बट इस ऐप पे गाइज वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। Sportasy ऐप का लिंक गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिख जाएगा, वहां से जाके डाउनलोड कर लेना, ऐप ओपन कर लेना, आपके लिए बेनिफिट है, फ्री बोनस भी मिलेगा, गिव अवेज भी मिलेंगे। अब गाइस श्रीलंका वर्सेस नीदरलैंड के इस फाइनल WCQ मैच में क्या प्लेइंग 11 दोनों टीमों की रहेगी, कौन से प्लेयर्स को सेलेक्ट करना है और कैसे आज के मैच की टीम बनानी है, हर चीज गाइस बारीकी से देखेंगे, बिल्कुल ध्यान आपको यहाँ लगा देना है। अगर श्रीलंका की प्लेइंग 11 की बात करूं तो देखिए पथुम निसांका के साथ डी करुणारत्ने ये ओपनिंग पे आएंगे, फिर कुशल मेंडिस आएंगे, सदीरा आने वाले हैं, चरित असलांका, सहान आएंगे, दसुन शनाका आएंगे, डी हेमलता, महेश तीक्षणा, दिशान मधुशंका और एम पथिराना। ये श्रीलंका की एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है जो आज के मैच में रह सकती है। इसमें हो सकता है हसरंगा आज के मैच में खेले ना भी खेले, क्योंकि इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट ये मैच वैसे दोनों टीमों के लिए नहीं है, बट फिर भी टीम चाहेगी इसको विन करना। नीदरलैंड के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, विक्रमजीत सिंह के साथ मैक्स साउड ओपनिंग पे आएंगे, इसके बाद डब्ल्यू बैरासी, बास्टी लीडे, तेजा आने वाले हैं, फिर Scott Edwards, Shakib Zulfiqar, Logan van Beek, Ryan आएंगे, आर्यन दत्त आएंगे और फ्लॉयड आएंगे। अब गाइस मुझे ऐसा लग रहा है आज के मैच में काफी चेंजेस दोनों टीमों की तरफ से हो सकते हैं। ये टीमें अपने बेंच पे बैठे हुए प्लेयर्स को भी मौका दे सकती है, तो वो अगर वो प्लेयर खेलते हैं तो उनका रिकॉर्ड कैसा है वो सारा भी आपको अभी पता लगेगा। इसलिए गाइस आपको पूरा वीडियो देखना है, कहीं से भी स्किप नहीं करना। अब सबसे पहले देखते हैं SL vs NED के इस मैच में विकेट कीपर सेक्शन में किसको पिक करें, यहाँ पे बड़ा कंफ्यूजन है। तो श्रीलंका की साइड से देखिए दो नाम है, सदीरा है और एक कुशल मेंडिस है। कुशल मेंडिस गाइस थोड़ा जब वर्ल्ड कप स्टार्ट हुआ था ना उतने अच्छे फ्लो में नहीं थे, बट अभी लास्ट दो मैचों से मुझे लग रहा है फ्लो में आते हुए दिख रहे हैं। नंबर तीन पोजीशन पे खेलेगा और लास्ट दो मैचों में चौंतीस और पच्चीस। हरारे के इस वेन्यू पर तीन मैच खेले पचास रन। और वहीं अगर मैं सदीरा की बात करूं नंबर चार पे खेलेगा, अभी थोड़ा सा फॉर्म खराब है, लास्ट चार मैचों में अगर आप देखोगे सत्रह एक छब्बीस।
इसके अलावा यहाँ पे नीदरलैंड की तरफ से एकमात्र ऑप्शन है स्कॉट एडवर्ड्स, और इसको तो गाइज आपको डेफिनेटली रख लेना है, क्योंकि अगर नीदरलैंड अगर इस वर्ल्ड कप क्वालिफ में क्वालिफाई किया है तो कहीं ना कहीं इसका रोल रहा है। अगर आप लास्ट चार मैच देखोगे 25 4 67 67, और सबसे बड़ी बात है हरारे स्पोर्ट्स क्लब में खेलना पसंद करता है। इस वेन्यू पर एवरेज सात मैच 298 रन, 50 का एवरेज, और सामने वाली टीम के अगेंस्ट एक मैच खेला है 67 रन। तो स्कॉट एडवर्ड्स को गाइज आपको अपनी टीम में डेफिनेटली रख लेना है, काफी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। और दूसरा प्लेयर कुशल मेंडिस है जो आपको रखना ही रखना है, एक अच्छा पिक है। बाकी अगर आप सदीरा को भी रखना चाहो वो आपका डिसीजन है, रखना है या फिर नहीं रखना। बट सदीरा को गाइज मेरे हिसाब से अगर श्रीलंका पहले बैट करे ना तो रखना सेकेंड इनिंग में उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। श्रीलंका की गाइज बैटिंग सेक्शन की बात करें, यहाँ पे पहला नाम है पथुम निसांका, ओपनिंग पे आएगा। और अगर आप लास्ट चार मैचों में देखोगे तो भाई दो मैचों में continue back to back centuries, 104, 101, उससे पहले 75, तो बहुत ही अच्छी फॉर्म में लग रहा है, बहुत ही अच्छे टच में है, अपनी टीम में डेफिनेटली होगा। अब कई लोग इसको कप्तान और वाइस कप्तान बनाने की भी सोचेंगे, तो उसके लिए एक बार आप रुक जाना, इससे भी बेटर ऑप्शन मैं आपको दूंगा। डिमुथ करुणारत्ने की बात करूं गाइस, ओपनिंग पे आएगा, लास्ट चार मैचों में तिरासी, तीस, तैंतीस, सात, इस वेन्यू पर एक मैच खेला है तिरासी रन, और सामने वाली टीम के अगेंस्ट नीदरलैंड के अगेंस्ट एक मैच खेला है तैंतीस रन। यहाँ पे सहान है जिसको एक विकेट मिला था, और दसुन शनाका गाइस इसको लेने का मेरे हिसाब से कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि बैटिंग तो कर नहीं रहा उतनी और बॉलिंग में भी उतना ज्यादा इंप्रेसिव नहीं है। और चरित असलांका की बात करें, अगर इसको बैटिंग का मौका मिलता है तो काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे सकता है। तो जो भाई आज के मैच में ग्रैंड लीग टारगेट कर रहा है तो वो असलांका के साथ रिस्क ले सकता है, क्योंकि मुझे आज के मैच का ये डिफरेंशियल प्लेयर नजर आ रहा है। और एक चीज बता दूं, अगर एसएल पहले बैट करता है ना, अगर आज के मैच में फर्स्ट इनिंग में खेलता है, तो असलांका और सदीरा ये दो प्लेयर ऐसे मुझे लग रहे हैं जो आज के मैच में काफी रन बना के दे सकते हैं। तो जरूर से आपको फोकस करके चलना है इन दोनों प्लेयर्स पे। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं नीदरलैंड के बैटिंग सेक्शन की कि एनईडी की तरफ से अपन बैटिंग में किसको पिक करें। पहला नाम है गाइस विक्रमजीत सिंह, ओपनिंग पे आएगा और मेरे हिसाब से अगर आप फॉर्म देखोगे तो शानदार फॉर्म में चल रहा है। पूरे वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग में फॉर्म अच्छी थी और लास्ट चार मैचों में आप देखिए 40 रन, 110 रन, 37 रन, इस वेन्यू पर आठ मैच खेले, 322 रन बनाए 40 के एवरेज से। तो कहीं ना कहीं विक्रमजीत सिंह की फॉर्म बहुत ही अच्छी चल रही है और आपको टीम में रख लेना है। मैक्स आउट की बात करूं गाइज, ओपनिंग पे आएगा, इस वेन्यू पर एवरेज आप देखिए 48 का है। तो यहाँ पे गाइज दो प्लेयर्स के बीच में एक बड़ा कंफ्यूजन है, मैक्स आउट और वेस्ली बैरासी।
ये भी काफी अच्छा प्लेयर है और ये भी काफी अच्छा प्लेयर है। अगर आप इसकी भी फॉर्म देखोगे ना तो लास्ट चार मैचों में ग्यारह, नाइन्टी सेवन, बावन, सत्ताईस। बट इसके साथ एक माइनस क्या है कि इस वेन्यू पर एवरेज सत्ताईस का ही है, बट मैक्स आउट का अगर आप एवरेज देखोगे तो अड़तालीस का है। तो अगर आप इन दोनों में कंपैरिजन करोगे तो मैक्स आउट थोड़ा बेटर है। बाकी आप यहाँ पे वेस्ली बैरासी के साथ भी जा सकते हो। और तेजा की बात करूँ तो भाई इसने एक ही मैच खेल कर यहाँ पे अच्छा स्कोर बनाया था, बाकी ओवरऑल उतना अच्छा बेस्ट चॉइस नहीं है। तो यहाँ पे गई नीदरलैंड की साइड से वैसे तो तीन ऑप्शन बन रहे बैटिंग के, विक्रमजीत सिंह, मैक्स आउट और वेस्ली। बट इसमें विक्रमजीत सिंह को तो रख लेना, बट मैक्स आउट और वेस्ली में से किसको रखना है अभी मैं आपको फाइनल टीम दिखाऊंगा, तब बताऊंगा किसको लेके आना है। गाइज लाइक कर देना, इस वीडियो का टारगेट तीन हज़ार लाइक्स का है और मैंने जितना मांगा है आपने उससे ज़्यादा ही दिया है, तो प्लीज़ भाई को मोटिवेट करना। श्रीलंका के ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए, अगर हसरंगा खेलता है तो वो तो डिफॉल्ट पिक होगा, हर कोई लेके आएगा। नहीं खेलता है तो डी हेमलता को मौका मिला था लास्ट मैच में, स्पिनर है और दो विकेट लेके गया था, तो डेफिनेटली एक अच्छा प्लेयर है, अच्छी बॉलिंग कर सकता है। क्योंकि अब मुझे ऐसा लग रहा है हरारे के इस पिच भी काफी ब्रेक हो चुकी होगी, क्योंकि काफी मैचेस हो चुके हैं, तो कहीं ना कहीं स्पिनर सब इफेक्टिव रहेंगे, खास तौर से श्रीलंका के। तो, तो डी हेमलता एक अच्छा रोल प्ले कर सकता है तीक्षाना के साथ, तो आप डेफिनेटली डी हेमलता को टीम में लेके चल सकते हैं। यहाँ पे गाइस बात करें नीदरलैंड के ऑलराउंडर सेक्शन की, एनईडी के ऑलराउंडर्स में किसको पिक करें। अब नीदरलैंड को अगर ये मैच विन करना है ना तो इनका एक प्लेयर चलना बहुत जरूरी है, उसका नाम है बास डी लीडे, टीम का फास्ट बॉलर है। लास्ट मैच में भाई एक सौ तेईस रन बनाए थे, साथ में पांच विकेट अपनी बॉलिंग से निकाले, अपने दम पे मैच टीम को क्वालिफाई कराया। उसके अलावा उस, उससे पहले उनतालीस रन, फिर इकतालीस रन तीन विकेट, तैंतीस रन दो विकेट, और इस वेन्यू पर भाई पांच मैच खेल चुका है, सात विकेट एक सौ इक्कीस रन। ये गाइज आज के मैच में कप्तान की एक बहुत अच्छी चॉइस है, क्योंकि चाहे नीदरलैंड मैच हार जाए बट ये प्लेयर काफी अच्छा करेगा। तो बैटिंग बॉलिंग हर तरीके से पॉइंट देता है, एक बेस्ट पिक है। इसके अलावा लोगन वैन बीक की बात करूं, अभी लास्ट दो मैचों से थोड़ी फॉर्म खराब हुई है, बाकी इस वेन्यू पर पांच मैच छह wicket. But Logan van Beek के साथ गाइस एक चीज बहुत अच्छी है, श्रीलंका के अगेंस्ट एक मैच खेला हुआ है, तीन विकेट इसको मिले, तो वो कहीं ना कहीं प्लस है। और शाकिब जुफीकर की बात करूं, लास्ट दो मैचों में तैंतीस रन तैंतीस रन, बाकी दो दो विकेट। तो ये भी गाइस काफी इंटरेस्टिंग प्लेयर है, जो बॉलिंग नहीं तो बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है, तो आप थोड़ा सा इन पे भी फोकस करके चलिएगा। यहाँ पे गाइस बात करें श्रीलंका के बॉलिंग सिलेक्शन की, कि एसएल की तरफ से अपन बॉलिंग में किसको पिक करके चले आज के मैच में। गाइस अभी देखिए फाइनल टीम आएगी, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन आएगा, दो फ्री गिव अवेज आएंगे, तो बिल्कुल वीडियो के साथ बने रहना है। बट अगर वीडियो पे लाइक नहीं किया है कर देना, और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन comment में लिंक है। एसएल की गाइस अगर बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो पहला नाम है तीक्षाना, टीम का स्पिनर है। लास्ट दो मैचों में चार विकेट, चार विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट।
जो रोल जब ये टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ था ना, हसरंगा निभा रहा था ना, वो रोल अब तीक्षणा निभा रहा है और बहुत ही अच्छे फॉर्म में आ चुका है। आप इसको भी कप्तान और वाइस कप्तान बना सकते हैं। लास्ट मैच में तो गाइस ये मेरा कप्तान था और इसकी वजह से वन साइडेड विनिंग हुई। इसके अलावा पथिराना की बात करें भाई, लास्ट दो मैचों में तीन विकेट और दिलशान मधुशंका की बात करूं, फास्ट बॉलर है, लास्ट तीन मैचों में अब तक पांच विकेट ले जा चुका है। तो यहाँ पे गाइस एसएल की तरफ से तो मुझे ऐसा लग रहा है आपको तीनों ही बॉलर्स को रखना पड़ेगा, दिलशान, तीक्षणा और पथिराना, तीनों को आप ड्रॉप नहीं कर सकते। हाँ बट आप एक काम कर सकते हो, पथिराना की जगह आप डी हेमलता के साथ भी जा सकते हो, वो भी एक बेटर चॉइस हो सकता है, क्योंकि पथिराना डेथ में अच्छी बॉलिंग कराता है, टी ट्वेंटी का स्पेशलिस्ट बॉलर है, बट डी हेमलता अच्छी बॉलिंग करेगा एज ए स्पिनर, तो आप उसके साथ भी जा सकते हो। तो मैंने आपको दोनों रीजन बता दिए किसको और कब रखना है। यहाँ पे गाइस बात करें नीदरलैंड की बॉलिंग सिलेक्शन की कि एनईडी की तरफ से बॉलिंग में किसको पिक करें, तो पहला नाम है आर्यन दत्त, टीम का स्पिनर है। इस वेन्यू पर छह मैच खेले, पांच विकेट निकाले। सी फ्लॉइड को तो कुछ खास विकेट मिले नहीं है और बिल्कुल भी अच्छी फॉर्म में नहीं है, और इस वेन्यू पर तो पांच मैच खेल के केवल दो ही विकेट मिले। और रेयान की बात करें गाइस, ये डेफिनेटली आपकी टीम में होगा, अपने लास्ट मैच में भी ये था और अच्छी विनिंग करा के गया, फास्ट बॉलर है, अब तक लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट ले जा चुका है और इस वेन्यू पर भी इसका रोल बहुत ही अच्छा रहता है। तो यहाँ पे गाइस अगर अपन तीनों में देखें ना, तो मेरे हिसाब से जो बेस्ट चॉइस है वो है रेयान क्लाइन, जिसके साथ अपन आज के मैच में जा सकते हैं, एक बेस्ट चॉइस प्लेयर बनने वाला है। अब देखिए श्रीलंका की तरफ से कई प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं। अब देखिए हो सकता है इनमें से खेले, अगर हसरंगा आएगा डेफिनेटली अपनी टीम में होगा, इससे बढ़िया कोई बॉलर ही नहीं है। धनंजय डी सिल्वा आएगा वो भी अपनी टीम में होगा, क्योंकि भाई बैटिंग इतनी जबरदस्त कर रहा है, साथ में अगर बॉलिंग में विकेट ले गया तो प्लस हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे करुणा रत्ने है, वेलेज है, कसुन रजीता है, तो इन तीनों में से भी गाइस कोई भी खेल सकता है। देखिए हाई chance है आज के मैच में चेंजेस होंगे, तो इनमें से जो भी आता है आपके सामने रिकॉर्ड है, आप जरूर से आके देख सकते हो। नीदरलैंड की तरफ से ये दो प्लेयर है, विवियान किंगमा और शरीज अहमद। मुझे नहीं लगता ये कोई चेंज करेगा बाकी, बट अगर शरीज अहमद खेलता है तो टीम का स्पिनर है, इस वेन्यू पर पांच मैच खेले, दस विकेट लिया, तो थोड़ा सा एक अच्छा प्लेयर है, आप फोकस करके चल सकते हो। श्रीलंका और नीदरलैंड की तरफ से देखिए गई सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि कौन सा बॉलर कितने ओवर्स करेगा और पावर प्ले और डेथ में कौन करने वाला है। अगर श्रीलंका की तरफ से बात करूं तो पथिराना और शनाका, ये दो ऐसे बॉलर है जो डेथ में बॉलिंग कराते हैं और खास तौर से पथिराना तो डेथ में विकेट भी लेता है। और बाकी अगर आप बॉलिंग की बात करो तो मधुशंका, तीक्षणा, पथिराना, डी हेमलता ये लगभग अपने पूरे ओवर्स करने वाले हैं। नीदरलैंड की तरफ से रेयान आएंगे, बास डी लीडे डेथ में आएंगे, जिसमें दोनों के दोनों डेथ में अच्छी बॉलिंग कराते हैं, इसलिए मैंने आपको बोला था इन दोनों बॉलर्स पे आपको फोकस करके चलना है, बाकी इन सबको यहाँ पे बॉलिंग मिल जाएगी।
अब गाइस आज के मैच की मैं आपको फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूं, बट एक चीज आपको बता दूं, इस वाली टीम में अगर मैं कुछ भी चेंज करूंगा तो फाइनल अपडेट आपको Telegram channel Sure Expert Support official पे मिलेगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके जरूर ज्वाइन करके रखना। एक बार टेलीग्राम पे जरूर आ जाना टॉस के टाइम पे, ताकि आपको फाइनल अपडेट मिले। और दूसरी चीज, मेरा इन्वेस्टमेंट गाइज Sportasy ऐप पे ही रहेगा, क्योंकि मैंने आपको रीजन बता दिया है, यहाँ पे कंपटीशन बहुत कम है। और दूसरी बात, लोवेस्ट प्लेटफॉर्म फीस है, तो अगर आपको सही में विनिंग करनी है तो मेरी जैसे और मेरे भाइयों की जैसे आप भी Sportasy ऐप पे खेलने लग जाइए। क्या टीम बनाई है, विकेट कीपर में देखिए स्कॉट एडवर्ड्स और कुशल मेंडिस, ये दोनों मेरे हिसाब से डिफॉल्ट पिक है। और सदीरा को कब रखना है मैंने आपको बता दिया, अगर ये पहले बैट करता है श्रीलंका तो आप रख सकते हो। यहाँ पे रखा है निशांका, करुणा रत्ने और विक्रमजीत सिंह, जो बेस्ट चॉइस है। बाकी आपके पास चॉइस कौन सी है, मैक्स आउट की भी, जिसका इस वेन्यू पर 50 का एवरेज है। यहाँ पे बास डी लीड है, लोगन वैन बीक, दोनों इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है। यहाँ पे रखा है तिक्षाना, पथिराना, मधुशंका और रियान क्लाइन। बट इसमें आप एक काम कर सकते हैं, पथिराना की जगह यहाँ पे डी हेमलता के साथ भी जा सकते हैं, जो एक बढ़िया बॉलर है श्रीलंका की साइड से, ठीक है। अब मैं फाइनली किसको रखूंगा वो टॉस के बाद आपको पता ही लग जाएगा, आप टेलीग्राम पे एक्टिव रहना। अब इन्हीं में से ही आप किसको कप्तान और वाइस कप्तान बनाओगे, उससे पहले आपको एक चीज बता दूं, Sportasy ऐप को आप जरूर डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और जब आप मैच ओपन करोगे आपको एक गिव अवे शो होगा, वो गिव अवे आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना है, बहुत फास्टली फिलअप हो रहा है, ठीक है। तो जाइए ऐप को डाउनलोड करिए, बट इस, इस ऐप पे थोड़ा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। कप्तान वाइस कप्तान के लिए आज के मैच के लिए देखिए तिक्षाना और लीड, बास लीड है, ये दो बेस्ट चॉइस है। बाकी फाइनली किसको बनाएंगे वो टॉस के बाद डिसाइड कर लेंगे। तो NED versus SL final WCQ 2023 match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा वीडियो गाइज फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था, और मैंने आपको बोला इस ऐप पे खेलो, वहां खेलो। देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी फोर्स नहीं कर रहा, पर जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। बाकी गाइज कुछ भी चेंज होगा, कुछ भी अपडेट होगा, वो सब आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है भाइयों, नमस्कार।